Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपना infrastructure चैप्टर स्टार्ट करेंगे और आज ही की वीडियो में इसे ख़त्म करेंगे। ये इतना आसान चैप्टर है ना गाइस कि आप इसे अपने आसपास हो रही सारी चीज़ों से समझ सकते हो। देखो सबसे पहले infrastructure का मतलब क्या होता है। जब हम लोग सुबह आँख खोलते हैं और अपने गली के बाहर जाते हैं और हम रोड पर देखते हैं चीज़ें बनी हुई, चाहे वो रोड है, चाहे हॉस्पिटल है, चाहे बिल्डिंग्स हैं, that is the infrastructure. Infrastructure guys basic facility होता है जो हमें जीने में सहायता करता है, जो हमारे देश में गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन में हेल्प करता है। हमारे पास तीन टाइप के सेक्टर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी। तीनों को चलाने के लिए हमें infrastructure की ज़रूरत है। यानी कि अगर आपने, अ, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगानी है तो हमें बिजली भी चाहिए, पानी भी चाहिए, रोड भी चाहिए, बिल्डिंग भी चाहिए। तो यानी कि वहाँ की फैसिलिटी कितनी है वो हमें प्र-, अ, बताती है कि वहाँ का infrastructure कितना अच्छा है। सो infrastructure क्या है गाइस? infrastructure कोई भी बेसिक फैसिलिटी हो सकती है, कोई भी सर्विसेज हो सकती है जो एक देश को चलाने में काम कराती है। सो बेसिकली infrastructure की वजह से हमारा देश डेवलप हो पाता है, क्योंकि हमारे देश में प्रोडक्शन हो पाता है, एग्रीकल्चर हो पाता है और सर्विसेज मिल पाती हैं। अगर हमें बैंक फैसिलिटी नहीं होगी तो बैंक का काम नहीं होगा, लाइट नहीं होगी तो आप जान सकते हो कि एक दिन लाइट चली जाए या एक घंटा चली जाए तो लाइफ में क्या फ़र्क आ जाता है। इंटरनेट नहीं चल रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, फ़ोन चार्ज नहीं है हमारा। सो infrastructure कितना मजबूत होता है उतना ही उस देश का डेवलपमेंट भी मजबूत होता है। सो infrastructure गाइस क्या है बेसिकली? infrastructure हमारी बेसिक फैसिलिटीज़ हैं जो हमें लाइफ को जीने में मदद करती हैं। अगर बुक की लैंग्वेज में बताऊं, infrastructure refers to all such activity, services and facilities. क्या है? एक्टिविटी है, सर्विस है, फैसिलिटी है, विच आर नीडेड, जो ज़रूरी है, किस लिए? To provide different kind of services in in an economy, जिसकी वजह से डिफरेंट काइंड ऑफ सर्विसेज एक इकॉनमी में मिल पाती है। अगर रोड है तभी आपके एक जगह से दूसरी जगह पर सामान पहुंच पाता है। फोन में अगर लाइट है तभी आप लोग और अदर काम कर पा सकते हो, कर पाते हो, मतलब यानी कि हमें बैंकिंग फैसिलिटी मिल पाती है तभी हम पैसा ट्रांसफ़र कर पाते हैं। सो, ये सारी चीज़ें क्या है गाइज? infrastructure है, ठीक है। तो infrastructure क्या बोले तो infrastructure बोले तो फैसिलिटी। हमें कितनी, अगर आप किसी ऐसी जगह पर रहते हो जहाँ पे रोड नहीं है, पानी नहीं है, तो हम बोलते हैं कि वहाँ का infrastructure कुछ था ही नहीं, वहाँ तो कुछ है ही नहीं, कितनी दूर दूर पानी भरने जाना पड़ता है। लेकिन अगर हम ये कहते हैं कि हमारे वहाँ पे 24 घंटा लाइट आती है, पानी घर में आता है, सब कुछ आता है, इट मीन्स यहाँ का infrastructure अच्छा है। तो infrastructure बोले तो फैसिलिटी, infrastructure बोले तो सर्विसेज, एक्टिविटी जो कि हमें ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है गाइज? इस देश को चलाने के लिए, ठीक है। अब हमारे देश में गाइज infrastructure कहीं पर भी दो टाइप का होता है। एक होता है इकोनॉमिक लेवल पर, तो उसे इकोनॉमिक infrastructure कहते हैं, जो कि आपको किस किन किन चीज़ों में देखने को मिलता है, वहाँ की एनर्जी में, यानी कि वहाँ के लाइटिंग सिस्टम, पावर में, ट्रांसपोर्टेशन में और उधर के कम्युनिकेशन में, ठीक है।
अब दूसरा जो होता है वो हम में देखने को मिलता है, तो उसे हम लोग बोलते हैं सोशल infrastructure, जो कि हमारे हेल्थ में, हमारे एजुकेशन सेक्टर में और हमारे हाउसिंग में हमें देखने को मिलता है। कई बार हम लोग जब गुड़गांव की तरफ जाते हैं तो आप देखोगे गुड़गांव अगर कभी गए हो, बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, तो हम कहते हैं यार यहाँ का infrastructure तो बड़ा ही लाजवाब है, क्या लाइटिंग है यहाँ पे। तो वो क्या है गाइस, वो infrastructure है। पहले दुकानें बड़ी छोटी छोटी होती थी, अब दुकानें बड़ी होके बिल्डिंग्स का रूप ले चुकी है। इट मीन्स वहाँ का infrastructure इंप्रूव हो गया है। तो infrastructure कितने टाइप का होता है गाइस, दो, इकोनॉमिक लेवल पर और एक सोशल लेवल पर। सोशल लेवल यानी हमारे पर, तो हम कहाँ से देखते हैं, हमारी एजुकेशन से, हमारी हेल्थ से और दूसरा हमारे हाउसिंग से। एक देश को चलाने के लिए दोनों infrastructure दोनों पैरेलल इक्वल होने ज़रूरी हैं। अगर दोनों में से कोई एक भी गड़बड़ा गया तो infrastructure बोले तो डूब जाएगा। तो हमें दोनों को मजबूत करके चलना है, दोनों एक दूसरे के साथ चलना है, ठीक है। अब infrastructure गाइस जब अच्छा होता है तो उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, infrastructure अच्छा मजबूत होने से क्या फ़ायदे होते हैं, क्या इंपॉर्टेंस है। तो फर्स्ट है facilitate functioning of the economy. तो मैंने आपको बोला इकोनॉमी को चलाने के लिए infrastructure चाहिए, उसके बिना कुछ नहीं। अंग्रेजों ने भी ट्रेन इसलिए बनाई थी ताकि एक जगह से दूसरी जगह तक सामान पहुंचाया जा सके। तो इकोनॉमी को चलाने के लिए infrastructure चाहिए चाहिए। सेकंड, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट। अगर हमारे यहाँ का infrastructure अच्छा होगा तो हमारा एग्रीकल्चर डेवलप होगा, रॉ मटेरियल एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा सकते हैं हम, जैसे जो सीड्स हैं, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड एक जगह से दूसरी जगह, इरिगेशन, पानी की फैसिलिटी होगी, तभी हमारी खेती अच्छी होगी। सो infrastructure अच्छा है तो एग्रीकल्चर को भी हम बढ़ावा मिलेगा, हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी। गाइस देखो किसी देश का, जैसे आप यूएस वगैरह या अदर फॉरेन कंट्रीज देखते हो तो वहाँ का infrastructure यानी कि साफ साफ जगह, अच्छी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हमें नज़र आती हैं, बस दिल देख के खुश हो जाता है। फिर हम अपने आंखें खोलते हैं, अपने अपने आप को यहाँ पाते हैं, फिर थोड़ा मन उदास हो जाता है। तो दैट इज़ द infrastructure जो हमें वहाँ के ख्वाबों में ले जाता है। सो, एक इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो उनके infrastructure में झलकती है। तो अगर हमें अपने देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट करनी है तो हमें अपने देश का infrastructure मजबूत करना है, राइट right? सो एक infrastructure एक देश की इकोनॉमी को डेवलप करने में मदद करता है। हमारे यहाँ पे infrastructure अच्छा होगा तभी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बन सकती है, infrastructure अच्छा होगा तभी हमारे यहाँ पे बिजनेस हो सकते हैं। सो infrastructure हमारे देश को आगे बढ़ाने में मदद करता है। इसके बाद है बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ, एक अच्छी ज़िंदगी हमें देता है। देखो लाइट होने से हमें फैसिलिटी है, पानी से फैसिलिटी है, एक दिन भी पानी ना आए ना कितनी किल्लत हो जाती है, दिक्कत हो जाती है। सो, हमें जो better quality of life provide होती है वो जस्ट बिकॉज ऑफ infrastructure होती है। प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट, infrastructure की वजह से लोगों को रोजगार मिलता है। अब आप बोलोगे कैसे, तो देखो अब infrastructure में अगर हॉस्पिटल बना है तो हॉस्पिटल लोगों को रोजगार देगा ना। अगर infrastructure के थ्रू आपने मतलब एक बैंक बनाया है तो बैंक में कर्मचारी भी तो रखेंगे ना, ये थोड़ी है बैंक की बिल्डिंग बना दी तो बस हो गया काम। लोगों को रोजगार मिलता है जब हमारे देश में infrastructure बनता है। फैसिलिटेट आउटसोर्सिंग, infrastructure की वजह से गाइज हम लोग आज की डेट में अगर आप देखोगे आउटसोर्सिंग का एक केंद्र बन चुके हैं। यानी कि हमारे यहाँ पे इतनी सारी एमएनसी, इतने सारे कॉल सेंटर्स हैं, वो इसी वजह से पॉसिबल हो पाए हैं क्योंकि हमारे यहाँ पे infrastructure पहले से बहुत अच्छा डेवलप हो चुका है। हमारे यहाँ के लोग पढ़े लिखे हैं कि उन्हें जॉब मिल पाती है। So it just because of our infrastructure, our health facility, ठीक है, आर एजुकेशन फैसिलिटी। हमारे यहाँ की एजुकेशन अच्छी है, हेल्थ फैसिलिटी अच्छी है, तो इस वजह से लोगों को नौकरियाँ मिल पाती हैं। अब आपको समझ आए कि infrastructure कितना ज़्यादा ज़रूरी है हम लोगों के लिए। अब गाइज यहाँ पर अगर हम बात करें कि आ, क्या स्थिति थी इंडिया की infrastructure के मामले में, तो देखो पहले इंडिया में इतनी ज़्यादा फैसिलिटी नहीं थी infrastructure में। गांव में आपको पता है कि लकड़ियों जलाकर खाना बनाया जाता था, या फिर काव डंग जो कहते हैं हम लोग, उपले बोलते हैं, उसके थ्रू खाना बनाया जाता था, वो जलाकर उसके ऊपर खाना बनाया जाता था। लेकिन अभी गैस की जैसे सुविधा लेके आई जा रही है। सैनिटेशन की अगर हम बात करें गाइस, तो घर घर जैसे प्रधानमंत्री योजना के अंडर कि भाई वॉशरूम हर घर में होने चाहिए, वो लेके आया गया। तो बहुत सारी चीज़ें कराई जा रही हैं, लेकिन अभी भी हमारा देश इन चीज़ों में काफ़ी पीछे है कि उतनी फैसिलिटी हम लोगों को नहीं मिल पा रही as comparative to other countries, वहाँ पे ज़्यादा डेवलपमेंट है, ठीक है। अभी भी बहुत सारे ऐसे गांव हैं जहाँ पे पानी के लिए बहुत सारे किलोमीटर दूर जाना पड़ता है, या पानी भी अभी भी घरों में नहीं आ पाता। तो ऐसे बहुत सारी कमियां भी हैं जो अभी infrastructure में हमें इम्प्रूव करनी ज़रूरी है। जस्ट बिकॉज ऑफ आवर हमारे देश बड़ा भी है, पॉपुलेशन भी ज़्यादा है, और कुछ चीज़ें हमारे लूप होल्स हैं हमारे, आप कह सकते हो कि सिस्टम में, जिसकी वजह से सारी फैसिलिटी नहीं प्रॉपर मिल पाती, राइट right? तो अब इसके बाद ना हमें एक टेबल दी गई है जिसमें इंडिया को कंपेयर किया गया है विद अदर कंट्रीज़ के साथ in terms of the investment in infrastructure. तो इंडिया जो इन्वेस्टमेंट करता था गाइस, वो 34% करता था अपनी जीडीपी का infrastructure में, ठीक है। जबकि अदर कंट्रीज को अगर हम देखें तो सिंगापुर सिर्फ 29% कर रहा है, बट सिंगापुर के पास 100% वाटर सोर्स है, 100% सैनिटेशन की उपलब्धि है, और लोग मोबाइल के सब्सक्राइबर ज़्यादा हैं, सब कुछ अच्छा है। तो लेकिन उसकी परसेंटेज जो है जीडीपी में कम है। तो एक क्वेश्चन भी आया था कंपैरिजन में, तो देखो सिंगापुर की जो पॉपुलेशन है ना वो बड़ी लिमिटेड है, तो वो जो कम अमाउंट भी खर्च कर रहे हैं वो उनके लिए बहुत है, यानी कि 29%। बट इंडिया अपना 34% खर्च करके भी बहुत पीछे है, क्योंकि इंडिया की पॉपुलेशन सिंगापुर से बहुत ही ज़्यादा है, मतलब अनइमेजिनेबल है। तो इस वजह से गाइज इंडिया को अभी और ज़्यादा आवश्यकता है अपने जीडीपी का infrastructure में खर्च करने के लिए, ठीक है। इसके बाद गाइज infrastructure में आपका ना एनर्जी टॉपिक कट रखा है फॉर 2021 टू 22 सेशन, ठीक है। इसके बाद हम सीधा हेल्थ पर आते हैं जिसमें बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं और काफ़ी सारी चीज़ें समझाई गई है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हेल्थ को अच्छी तरीके से समझते हैं। हेल्थ का मतलब होता क्या है? हेल्थ का मतलब सिर्फ शरीर में बिना बीमारी के रहना हेल्थ नहीं है। हेल्थ का मतलब होता है गाइज आप मेंटली कितने अपने आप को फिट मानते हो, आप फिजिकली कितने फिट हो, आप सोशली कितने वेलबींग हो, उसे हम हेल्थ बोलते हैं। तो अगर मुझे कोई बीमारी नहीं है लेकिन मैं सोच गलत है तो मैं हेल्दी नहीं हूँ, अगर मेरा व्यवहार गलत है तो मैं हेल्दी नहीं हूँ। तो हेल्थ का मतलब क्या होता है? Is a state of a complete physical, शरीर wise, mentally and socially wellbeing and not merely the absence of disease. So एक देश में वहाँ के हेल्दी पीपल होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर लोग हेल्दी नहीं है तो वो काम नहीं कर पाएंगे, रोज़गार नहीं मिल पाएगा, गरीबी आएगी, तो बहुत सारे अदर फैक्टर्स जुड़ जाते हैं। तो हेल्दी लोगों का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब गाइज हेल्दी जो हेल्थ के बारे में बहुत सारे फैक्टर्स बताए गए हैं कि हेल्थ जो है गाइस वो सिर्फ आपके आ, मतलब इसी चीज़ से आ, बताई नहीं जा सकती कि आपको कोई बीमारी नहीं है, बल्कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो हेल्थ को दर्शाती हैं, जैसे कि वहाँ पे जी, जीने की एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी हमारे देश में लोगों की कितनी है, जो बॉर्न चाइल्ड्स होते हैं, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जिसे कहते हैं कि एक साल से कम के बच्चे कितने डेथ हो जाते हैं, ठीक है, या मैटरनल डेथ कितनी होती है। तो अगर हमारे यहाँ पे फैसिलिटी है तो ये सारे नंबर्स कम हो जाएंगे, यानी कि इन्फेंट कम मरेंगे बच्चे, औरतें औरतें मैटरनल टाइम पर यानी कि प्रेगनेंसी के टाइम पे कम मरेंगी कम मरेंगी, ठीक है। तो अगर हमारा हेल्थ सिस्टम अच्छा है, और अगर नहीं है तो इनके नंबर यानी कि आंकड़े बढ़ते जाएंगे। हेल्थ की वजह से गाइस हमारे देश की ओवरऑल ग्रोथ और उस पर पता लगाया जाता है। सो हेल्थ जो infrastructure है, सिर्फ हॉस्पिटल, नर्स, बेड्स सब कुछ बनवा देना सफिशिएंट नहीं है जब तक कि लोगों तक उसकी फैसिलिटी ना मिले। तो यानी कि हमारे देश में बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल है बट लोगों को फैसिलिटी नहीं मिल पा रही, तो उन हॉस्पिटल्स का कुछ फ़ायदा नहीं है। सो हेल्थ का infrastructure is not sufficient to have a healthy people, it should be accessible to all the people, यानी कि हर एक बंदा उसको एक्सेस कर सके, उसको पा सके, वो ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद गाइस काफ़ी चीज़ें हैं जो गवर्नमेंट ने हमारे हेल्थ सेक्टर पे खर्च करी है, ठीक है, जिसमें उन्होंने आपको एक डेटा गिवन होगा जिसमें उन्होंने कितने हॉस्पिटल्स बनवाए हैं, बेड्स हैं, कितनी डिस्पेंसरीज है, वो डेटा गिवन है, ठीक है। हमारे यहाँ पे हेल्थ सिस्टम में guys three tier system health का बनाया गया, ठीक है। फर्स्ट जो है प्राइमरी हेल्थ सेंटर है। प्राइमरी हेल्थ सेंटर किसे कहते हैं गाइस? जो छोटे छोटे अभी हमारे दिल्ली में है, जैसे मोहल्ला clinic, that is the primary health centre, जहाँ पे बहुत छोटी बीमारियों का इलाज होता है, जैसे बुखार हो गया, आपको उल्टी लगी है, आपको कोई और सर दर्द हो रहा है, तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हो, वहाँ से एजुकेशन ले सकते हो, ब्रोशर्स पढ़ सकते हो कि भैया कौन सी बीमारी चल रही है, किसका क्या इलाज है। तो ये होता है प्राइमरी हेल्थ सेक्टर, जहाँ पे छोटी छोटी बीमारियों का इलाज कराया जाता है।
लेकिन उसके बाद आता है guys secondary health sector. Secondary यानी कि जो इलाज प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स में नहीं होता वो सेकेंडरी में होता है, जैसे कि ईसीजी वगैरह आपने करा लिया, शुगर टेस्ट करा लिया, ये सब सेकेंडरी हेल्थ सेंटर्स में होते हैं जहाँ पे ज़्यादा फैसिलिटी मिलती है as comparative to primary health centre. यहाँ पे आप सर्जरी वगैरह करा सकते हो, just like a nursing home, ठीक है। नर्सिंग होम थोड़े से लार्ज उस पर खुल जाते हैं। और प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स यानी कि हमारे घर या हमारे आसपास आपने छोटे छोटे क्लिनिक खुले हुए देखे हैं, दैट इज़ अ प्राइमरी, जहाँ पे सर्जरी या मेटरनल जैसे प्रेगनेंसी करा दी, ये सब करा दिया तो वो सेकेंडरी है। फिर आता है गाइस हमारा थर्ड टर्शरी हेल्थ सेंटर्स, जहाँ पर मेनली बड़ी बीमारियों का इलाज किया जाता है, एडवांस लेवल के इक्विपमेंट्स रखे जाते हैं और जहाँ पे जैसे कि बड़ी बीमारियों के लिए हाईटेक मशीन्स हैं, उन्हें उन्हें गाइस टर्शरी हेल्थ सेंटर्स कहते हैं, जैसे कि एम्स इन दिल्ली, ठीक है, जहाँ पे कैंसर से लेके हर एक चीज़ का इलाज होता है, ब्रेन की बीमारियों का हर एक चीज़ का इलाज होता है, तो वो हमारे टर्शरी हेल्थ सेंटर में आते हैं। So there are three tier system है गाइस जिसके अंदर हमारे हेल्थ सिस्टम को देखा जाता है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ गाइस, इंडिया में इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन है। क्या है? इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन है, जिसके अंदर हमने जो काम किया उस नाम काम को नाम दिया आयुष, ठीक है। इंडियन जो सिस्टम ऑफ मेडिसिन है उसे आयुष नाम से जाना जाता है। आयुर्वेदा, आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी एंड नेचुरोपैथी, ठीक है। तो ये इसकी फुल फॉर्म है, जिसके अंदर आपको पता है आयुर्वेद हम लोग जड़ी बूटियों के नाम देश वालों में से आते हैं। आपको याद हो तो हनुमान जी ने भी जड़ी बूटी के लिए पूरा पर्वत ही ले लिया था। तो हम लोग ऐसे देश से हैं, तो यहाँ पर जो सिस्टम है उसमें सारे एक कहते हैं ना जड़ी बूटी से लेके एक ऑर्गेनिक इलाज है हर एक चीज़ का। सो, यहाँ पर बेसिकली हमारे यहाँ पर अगर आप देखोगे डिस्पेंसरी वगैरह, वहाँ पे आपको होम्योपैथी मेडिसिन भी मिल जाती है, आयुर्वेदिक एंड एलोपैथी भी मिल जाती है। बट हम लोग जुड़े हुए किससे हैं गाइस? आयुष से। आयुष बोले तो Ayurveda, yoga, Unani, Siddha and homeopathy and naturopathy. Naturopathy में नेचुरली इलाज किया जाता है आपका, कोई मेडिसिन के थ्रू नहीं किया जाता। सो, ये हमारे देश में है। और अभी अगर मैं आपको डेटा बताऊं जो बुक में मेंशन है तो तीन हज़ार नहीं three thousand one sixty seven, क्योंकि सिक्सटी सेवन को हिंदी में क्या कहते हैं आ, पता नहीं, लेकिन इतने हॉस्पिटल है three thousand one sixty seven and twenty six thousand guys dispensary है। और इसके अलावा सात लाख गाइस रजिस्टर्ड प्रैक्टिशंस हैं हमारे इंडिया में जो काम कर रहे हैं। सो, ये हमारे इंडिया का सिस्टम है गाइस। वैसे सिक्सटी सेवन को हिंदी में क्या कहते हैं? सड़सठ, सड़सठ, ओके ठीक है। अब अब गाइस देखो आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद गाइस क्या हुआ कि पब्लिक सेक्टर तो चलो गवर्नमेंट हॉस्पिटल तो बहुत काम कर ही रहे थे, ठीक है, लेकिन फिर आया रोल प्राइवेट सेक्टर का। किसका? प्राइवेट सेक्टर का। आज की डेट में लोग प्राइवेट सेक्टर हॉस्पिटल में जाने से डरते हैं। क्यों डरते हैं गाइस, ऐसा क्यों है? आपको पता है कि बिल बहुत तगड़ा बन जाता है, पता नहीं इलाज हो ना हो, ये ऐसे हमारे माइंड में थॉट बन चुके हैं। बहुत सारी मूवीज़ वगैरह में भी इस चीज़ को उजागर किया, राइट। एक तो आपका अक्षय कुमार की मूवी है जिसमें उन्होंने दिखाया था एक डेड पेशेंट का इलाज किया जाता है। तो प्राइवेट सेक्टर का रोल थोड़ा नेगेटिव दिखाया गया है और है भी, कई लोग ऐसा करते हैं जो रियलिटी ही दिखा रहे हैं वो भी। लेकिन प्राइवेट सेक्टर के बारे में कुछ चीज़ें बताना चाहती हूँ गाइस। देखो, 70% hospitals in India are run by the private sector. Private sector control nearly two fifth of the beds available in the hospital. 60% India की dispensary run by the private sector. Private sector ने 22 लाख लोगों को गाइस नौकरियां दी है। 2001 और 2 के डाटा के अनुसार 22 लाख लोगों को नौकरियां दी है। There were more than 13 lakh medical enterprises. बहुत सारे NRI and industry and pharmaceutical companies जो हैं अपने सुपर स्पेशली हॉस्पिटल यहाँ पे बना रहे हैं ताकि वो अमीर लोगों को टारगेट कर सके। सो, ये कुछ सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर का रोल रहा, which is positive and which is negative as well, दोनों रहा है। लेकिन उसने बहुत अच्छा कंट्रोल भी करा है गाइस कि बहुत सारी फैसिलिटी दी है। देखो, जो लोग गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लंबी लाइंस में नहीं लग पाते क्योंकि बहुत रश है, क्योंकि हमारे यहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा और उसके सामने हॉस्पिटल्स बड़े कम है। अभी मैं अगर आपके सामने गाइस डेटा रखूंगी ना, आप हैरान रह जाओगे। अभी मैं आपके सामने एक डेटा रखूंगी, आप सच में हैरान रह जाओगे। तो जिसकी वजह से लोग गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाने से बचते हैं कि यार कौन भीड़ में लगे, पता नहीं इलाज हो, छः महीने के बाद की डेट मिलती है, तो लोग प्राइवेट में भागते हैं। लेकिन प्राइवेट में जैसे ही भागते हैं तो वहाँ पे लूटा जाता है, पैसे इतने ज़्यादा चार्ज किए जाते हैं कि बस पूछो मत। तो प्राइवेट सेक्टर के लेकिन कुछ पॉजिटिव इफेक्ट है तो वो भी हमें पता होने चाहिए। इसके बाद गाइस देखो, अगर मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि रूरल और अर्बन कैसे डिवाइड किया गया हमारे देश में, तो गाइस देखो मेनली हमारा देश दो भाग में डिवाइड है, राइट। हम गांव भी है हमारे देश में, तो हमारे देश में शहर भी है, right. Rural and urban area है। तो लेकिन एक खास बात क्या है गाइस कि 70% जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो रूरल एरिया में रहती है और 30% इंडिया की पॉपुलेशन जो है वो अर्बन एरिया में रहती है, ठीक है। लेकिन खास बात क्या है guys, 70% of India population live in rural, but उनके पास सिर्फ जो फैसिलिटी है हॉस्पिटल की वो 20% है, यानी कि 20% of the total hospitals available है इन्हें, जबकि हमारे 30% लोगों को 80% हॉस्पिटल्स अवेलेबल है, यानी कि 10 हॉस्पिटल में से दो यहाँ है तो 8 यहाँ है। तो ये एक बहुत बड़ा डिवाइड है गाइस, जिसकी वजह से जो ज़्यादा पॉपुलेशन है उनको बड़े कम हॉस्पिटल मिल पाते हैं और जो कम पॉपुलेशन है उनको ज़्यादा हॉस्पिटल मिल पाते हैं। हमारे 50% टोटल डिस्पेंसरी भले ही यहाँ पर है और 50% टोटल डिस्पेंसरी यहाँ पे है।
सो गाइज ये एक बहुत बड़ा गैप है जो हमारे यहाँ पर है। आप देखोगे कि रूरल एरिया में बहुत जगह पर ऐसे, जैसे बिहार की तरफ जहाँ पे ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं है, वहाँ पे प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स पर इवन कोई इलाज की मशीन्स नहीं है और अगर डॉक्टर भी नहीं है कई जगहों पर, तो ऐसी चीज़ें भी हमारे यहाँ पर देखी गई हैं। इसके अलावा बहुत सारे डॉक्टर्स पास आउट होके निकलते हैं हमारे देश में से पढ़ाई करके, बट फिर भी हमारे यहाँ पे डॉक्टर की कमी है। उसके पीछे रीज़न क्या है कि काफ़ी सारे डॉक्टर्स अच्छी सैलरी ना मिलने पर माइग्रेट हो जाते हैं अदर कंट्रीज़ में, जैसे उन्हें सैलरी पैकेज अच्छा मिलता है वो अदर कंट्री में चले जाते हैं। अब गाइज ये था कुछ डेटा जो मुझे लगता है कि आप लोगों को पता होना चाहिए। और कुछ एक चीज़ बताऊं गाइज, देखो ये तो मतलब हद ही है, हम लोग अपने हेल्थ सेक्टर पर अपनी जीडीपी का सिर्फ चार परसेंट खर्च करते हैं, सिर्फ कितना, चार परसेंट, और जबकि हमारी पॉपुलेशन कितनी है, तगड़ी वाली है। अब इसके साथ साथ एक और चीज़ बताती हूँ गाइज, देखो ग्लोबल बर्डन ऑफ डिसीज़ क्या होता है, यानी कि वो डिसीज़ गाइज जिसकी वजह से लोग प्री मेच्योरली मर जाते हैं, या फिर ये एक ऐसा इंडिकेटर है जो बेसिकली ये पता लगाते हैं कि कितने लोग प्री मेच्योरली मर गए या फिर उनको डिसेबिलिटी की वजह से, वो बीमारी की वजह से डिसेबल रहना पड़ा, यानी कि बेड पर रहना पड़ा या काम नहीं कर पा रहे। तो ये एक इंडिकेटर होता है, जैसे कि मलेरिया, डायरिया की वजह से बहुत से लोग हैं जो मर जाते हैं या उनको बहुत तकलीफें सहनी पड़ती हैं। इसके अलावा गाइज हर साल हमारे देश में पाँच लाख बच्चों की वाटर बॉर्न डिसीजेस की वजह से, जो पानी से होने वाली बीमारियों की वजह से डेथ होती है, जो कि पाँच लाख है। कोरोना तो उसके आगे मेरे ख्याल से हमारे देश में कुछ भी नहीं है जो इसे हमें ठीक करने की ज़रूरत है। 2.2 million children every year death होती है, किस वजह से guys? Malnutrition and inadequate supply of vaccine. तो हमारे पास गाइस 20% पॉपुलेशन ही है जो प्राइम पब्लिक हेल्थ फैसिलिटी को यूज़ कर पाती है, और हमारे पास सिर्फ 30% प्राइमरी हेल्थ सेंटर है जिनके पास सफिशिएंट मेडिसिन हैं, और 38% प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हैं जहाँ पे सिर्फ उतने डॉक्टर्स हैं जितने चाहिए, अदरवाइज ना तो डॉक्टर है ना मेडिसिन है, कुछ नहीं है। तो हमारे यहाँ पे फोर परसेंट, फोर नहीं है, फोर पॉइंट एट परसेंट जीडीपी का खर्च किया जाता है, जो कि बहुत कम है। Four point eight is very less. तो हमें इस पर काम करने की ज़रूरत है गाइस। तो हमारा हेल्थ infrastructure में इतना सही नहीं है हमारा हेल्थ infrastructure. अगर वुमेन हेल्थ की बात करें गाइस, क्योंकि हमारे देश में वुमेन का आंकड़ा भी ज़्यादा है, ठीक है। अभी एक टाइम आया था जब आदमी और औरत जो थाउजेंड हम लोग कैलकुलेट करते हैं उसमें वुमेन ज़्यादा मिली थी, मतलब ज़्यादा हो गई, जबकि पहले क्या होता था लाइक गर्ल चाइल्ड को मार दिया जाता था, लेकिन अब उस चीज़ में चेंजेस आई है जिसकी वजह से अब गर्ल चाइल्ड नहीं मर रही, तो वुमेन्स नंबर ज़्यादा हो गए हैं as comparative to men number, ठीक है। लेकिन आपको क्या पता है कि बहुत सारी तीन लाख इन्होंने बताया है अराउंड लड़कियां जो पंद्रह साल से छोटी होती हैं, उनकी सिर्फ शादी ही नहीं बल्कि उनके बच्चे भी हो जाते हैं, और बहुत सारे fifty percent of the Married women between the 15 age and 49, मतलब आधी महिलाओं को और उससे ज़्यादा महिलाओं को अनीमिया, आयरन डेफिशिएंसी की बीमारी होती है और 90% ऐसी महिलाएं हैं जिनकी मेटरनल डेथ हो जाती है। तो औरतों में हेल्थ को लेके जागरूकता थोड़ी कम है। देखो मैं सच बताऊं तो ये चीज़ आप भी अपने घर में देख सकते हो कि हमारी मम्मी वगैरह जो है वो कामों में ज़्यादा रहती हैं और अपनी हेल्थ पर ध्यान नहीं देती। तो हम लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि उनकी हेल्थ को हमें, हमें ध्यान देना चाहिए, उनके लिए जो फैसिलिटी हम लोग प्रोवाइड कर सकते हैं, उनको अच्छा खाना, उनकी टेक केयर करना, वो हमें करना चाहिए ताकि वो हम, हमारा ध्यान रखती हैं तो हमें उनका भी रखना है, राइट। इसके बाद गाइस अगर मैं हेल्थ infrastructure को क्रिटिकली असेस करें हम लोग तो हमारे यहाँ पे इनइक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन है हेल्थ सर्विसेज का। गांव में और शहरों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। गांव में पॉपुलेशन ज़्यादा है लेकिन हॉस्पिटल्स नहीं है, शहरों में पॉपुलेशन कम है लेकिन हॉस्पिटल्स ज़्यादा है, ठीक है। इसके अलावा गाइज कम्युनिकेबल डिसीजेज बहुत ज़्यादा है तो उसको हमें रोकने की ज़रूरत है, जैसे एड्स वगैरह, तो उनको हमें रोकने की ज़रूरत है कम्युनिकेबल डिसीजेज़ को। पुअर सैनिटेशन फैसिलिटी है उसको इनकरेज, जो कि ऑफ कोर्स प्रधानमंत्री जी ने हमारे करी थी कि घर घर वॉशरूम होना चाहिए, तो वो हमें ठीक करने की ज़रूरत है। लैक ऑफ मैन पावर, यानी कि हमें यहाँ पे मेडिकल में अच्छे डॉक्टर्स की ज़रूरत है। मेल न्यूट्रिशन को दूर करने की ज़रूरत है, यानी कि जो भी गाइज हमें बेसिकली चिल्ड्रन में पोषकता की कमी है उसको दूर करने की ज़रूरत है। और प्राइवेट सेक्टर के रोल को थोड़ा कोलैबोरेट करने की ज़रूरत है with the public sector, so that कि वो प्रॉपर तरीके से, अच्छे तरीके से, अच्छे लेवल पर काम करे तो लोगों को फैसिलिटी मिल सके। तो ये था गाइज हमारा infrastructure में हेल्थ। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। लेकिन अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट है तो आप youtube पर या फिर इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey, मैसेज करके पूछ सकते हो। Thank you.